Hello everyone, देखिए आज की जो क्लास है उसमें हम आपको SHORTCUT trick बताएंगे जिससे आप स्क्वायर्स निकाल सकते हैं। दो डिजिट के और तीन डिजिट के स्क्वायर्स इजीली आप निकाल सकते हैं और ओरल निकाल सकते हैं। तो इसमें मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट भी बताऊंगी कि किस कंडीशन में वो फॉर्मूले लगते हैं, SHORTCUT tricks किस किस टाइप के क्वेश्चन में अप्लाई होती है, वो सारी चीजें हम आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। मैं अंजलि शर्मा आपको टिप्स और ट्रिक्स के साथ स्क्वायर्स निकालने की विधि बता रही हूँ, उसको आप बड़े ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें टू डिजिट और थ्री डिजिट के स्क्वायर्स इजीली निकालेंगे और आज हम आपको इसमें क्या क्या करवाएंगे। देखिए स्क्वायर्स में एक हंड्रेड बेस मान के कराएंगे, एक फिफ्टी बेस मान के कराएंगे और एक होगा कि लास्ट डिजिट फाइव और नाइन की सीरीज और थ्री डिजिट के स्क्वायर्स निकालना बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हंड्रेड बेस मान के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। जैसे मान लीजिए कि कोई भी क्वेश्चन है जो हंड्रेड के आसपास हो, अभी हम करेंगे बेस हंड्रेड मान के, ठीक है। तो हंड्रेड के आसपास का कोई भी square, जैसे नाइन्टी सेवन का square हमें निकालना है, ठीक है। अभी हम हंड्रेड बेस मान के कर रहे हैं, समझ लीजिए अच्छे से, और अगर आप ये चीज समझ जाएंगे तो क्वेश्चन देखते ही आप आंसर निकाल पाएंगे। इसमें देखिए नाइन्टी सेवन हंड्रेड से कितना कम है, तीन, तो नाइन्टी सेवन में से थ्री माइनस कर दीजिए, ठीक है, तो आ गया नाइन्टी फोर। अब इस थ्री का square, यानी दो डिजिट लेनी है तो थ्री का square कितना होता है, नाइन, लेकिन आपको जीरो यहाँ लगाना पड़ेगा, तो ये इसका square हो गया नाइन्टी सेवन का square कितना हो गया, नाइन फोर जीरो नाइन। एक और एग्जाम्पल लेके जैसे समझते हैं कि मान लीजिए आपको निकालना है नाइन्टी एट का square. अब नाइन्टी एट जो है वो हंड्रेड से टू कम है, ठीक है, तो नाइन्टी एट में से आपको टू माइनस करना पड़ेगा क्योंकि टू कम है हंड्रेड में से। हंड्रेड में से नाइन्टी एट माइनस करेंगे तो टू आ जाएगा, वही टू यहाँ माइनस करना है, यानी कि आ गया नाइन्टी सिक्स। अब इस टू का square यानी जीरो फोर, ये आंसर करेक्ट हो गया। ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि ये माइनस क्यों किया, क्योंकि हंड्रेड से ये कम है, इसलिए आपको जो डिजिट दी होगी उसमें से उतना माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं कि अगर हंड्रेड से कोई भी चीज ज्यादा है, जैसे मान लीजिए एक सौ तीन का square आपको निकालना है, तो हंड्रेड से ये ज्यादा हो गया, ठीक है, लेकिन हंड्रेड बेस मान के कर रहे हैं तो हंड्रेड से ये कितना ज्यादा है, तीन, तो इसमें थ्री ऐड कर देंगे क्योंकि हंड्रेड में से ये तीन ज़्यादा है, दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, ये तीन जो है यहाँ पे प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ छह और तीन का square यानी कि जीरो नाइन, ये आंसर करेक्ट हो गया। ठीक है, मैंने ये सॉल्व करके बताया, आप ओरल भी कर सकते हैं। जैसे हंड्रेड से ज़्यादा तीन, तो तीन को वन जीरो थ्री में ऐड कर दिया, वन जीरो सिक्स हो गया, थ्री का square जीरो जीरो नाइन हो गया। अब ऐसे ही मान लीजिए कोई भी एग्जाम्पल और ले लें, जैसे मान ली मान लीजिए वन जीरो फोर का square, ठीक है, तो वन जीरो फोर का square अब ये हंड्रेड से कितना ज़्यादा है, चार, तो इसी में चार जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा वन जीरो एट और चार का square सिक्सटीन, यानी ये आंसर हो गया। यानी आपको बस हंड्रेड बेस मान मान के जब करेंगे तो एक चीज ध्यान रखनी है, अगर कोई चीज अगर हंड्रेड से ज्यादा है तो उसे प्लस करना है, कम है तो उसे माइनस करना पड़ेगा, और बाकी प्रोसीजर सेम है, square करके स्कोर लिख देंगे। ठीक है, तो ये तो हो गया दो क्वेश्चन मैंने बताए, हंड्रेड ज्यादा के और हंड्रेड कम के। अब आते हैं फिफ्टी बेस मान के क्वेश्चन कैसे करना है। बेस फिफ्टी मान के क्वेश्चन करना है, इसमें मतलब पचास के आसपास के जितने भी नंबर्स हैं उनके square को हम इजीली निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमने ले लिया उनचास का square निकालना है, ठीक है, अब पचास में से उनचास को माइनस करेंगे तो कितना आ गया एक। अब एक कम है, उनचास एक कम है पचास में से, ठीक है, तो इसको हमेशा पच्चीस में कम है तो पच्चीस में से एक माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा चौबीस और एक का square कितना हो जाएगा जीरो वन, ये आंसर हो गया। ठीक है, यानी कि जहां पर हम सेम डिजिट से माइनस या प्लस करते थे, यहाँ पर पचास बेस में आपको क्या करना है, आपको पच्चीस में प्लस करना है, पच्चीस में ही माइनस करना है। तो यहाँ पे माइनस क्यों किया, क्योंकि ये डिजिट कम है। अब एक और एग्जांपल ले लें, मान लीजिए कि अड़तालीस का square आपको निकालना है, ठीक है, तो अड़तालीस का square निकालने के लिए पचास में से कितना कम है, दो, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा इसमें कि पच्चीस में से दो माइनस कर, करना पड़ेगा। दो क्यों माइनस, क्योंकि पचास में से दो कम है, तो ये आ जाएगा तेईस। अब दो का square यानी कि ये आंसर हो गया। ठीक है, ये तो हो गया पचास से कम के square पचास बेस मान के करने। अब बात करते हैं पचास से ज्यादा के square, बेस पचास मान के ही करना है, पचास से ज्यादा के square. तो जैसे मान लीजिए बावन का square आपको निकालना है, अब पचास से ये ज्यादा है दो, ठीक है, दो ज्यादा है तो आपको क्या करना है, पच्चीस में वो वाला जो दो है वो ऐड कर देना है। क्यों? क्योंकि ज्यादा है यहाँ पर, तो पच्चीस में टू ऐड करेंगे सत्ताईस हो गया, टू का square कर देंगे तो ये आंसर करेक्ट हो गया। ठीक है, ऐसे ही मान लीजिए कि हमने निकाला चौवन का square, तो चौवन के square में ये चार ज़्यादा है पचास से, ठीक है। तो क्या करना है, पच्चीस में चार जोड़ देना है, यानी उनतीस हो गया, इस चार का square सोलह, यानी ये आंसर करेक्ट हो गया, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। पचास बेस मान के और सौ बेस मान के, मतलब सौ के आसपास और पचास के आसपास के square हम इस मेथड से इजीली निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं उन उन squares की जिनके लास्ट में फाइव डिजिट हो, ठीक है। तरीके आप पूरा सीख लेंगे तो आपको एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिए कि अभी हम जो बात कर रहे हैं, यानी कि जैसे पच्चीस का square हमें निकालना है, ठीक है, पंद्रह का square निकालना है, फिर पच्चीस का square निकालना है, फिर पैंतीस का square निकालना है, मतलब जिसमें लास्ट में फाइव हो। पैंतालीस का square निकालना है, पचपन का square निकालना है, पैंसठ का square निकालना है। तो अब ये क्वेश्चन कैसे करेंगे, देखिए आपको पांच के केस में पच्चीस लिख देना है। पांच का square कितना होता है, पच्चीस हो गया। अब इसमें एक जोड़ देंगे, एक में एक जोड़ेंगे तो दो हो गया, टू इंटू वन यानी कि टू, ठीक है। तो पंद्रह का square कितना हो गया, टू टू फाइव। ऐसे इसमें क्या करेंगे, पच्चीस लिख देंगे। पांच के केस में इसमें एक जोड़ेंगे, दो में एक जोड़ा तीन, तीन दूनी छः, ऐसे यहाँ पच्चीस लिख देंगे और तीन में एक जोड़ देंगे तो चार आ गया, चार तिया बारह, बारह लिख दिया। फिर ऐसे ही पच्चीस लिखा और इसमें एक जोड़ दिया पांच, पांच चौक बीस, ऐसे पच्चीस लिखा, पांच में एक जोड़ा छः, छः पंचे तीस, ऐसे ही यहाँ पे पच्चीस लिखा और इसमें एक जोड़ दिया सात, सात छंग बयालीस, ठीक है। ये हो गया आपका सिक्सटी फाइव का square. अब इसके बाद होता है जैसे सेवेंटी फाइव का square, एटी फाइव का square, नाइन्टी फाइव का square. तो वैसे ही निकालना है हमें। पाँच के केस में पच्चीस लिख देना, एक जोड़ करके इंटू का वो लिख देना, आपस में मल्टीप्लाई करके। देखिए यहाँ पे आठ हो गया, सात में एक जोड़ा, सात आठ छप्पन हो गया, ठीक है। पच्चीस आ गया, यहाँ पे एक जोड़ दिया नौ, ये बहत्तर हो गया, ये हो गया दस, यानी पच्चीस यहाँ आ गया, दस इंटू नौ नाइन्टी। तो ये मेथड तभी अप्लाई होगा जब लास्ट की डिजिट फाइव हो टू डिजिट में, ठीक है। तो ये वाला भी मेथड हो गया। तो इससे आप क्वेश्चन को निकाल सकते हैं, ओरल निकाल सकते हैं पैटर्न सीखने के बाद। अब बात करते हैं नाइन वाले सीरीज की, nine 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 series की बात करते हैं, ठीक है। आप जैसे मान लीजिए आपको निकालना है ट्रिपल नाइन का square, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसमें जितने नाइन हैं उससे कम नाइन, जैसे तीन नाइन है तो यहाँ कितने लिखने हैं, दो नाइन, एक डैश लगाना है दो जीरो, क्योंकि दो नाइन है तो दो जीरो, और फिर से एक डैश लगा देना है, ठीक है। अब नाइन का square होता है एटी वन, तो यहाँ एट आएगा, ये वन आएगा, ये इसका square हो गया। अब नाइन ज़्यादा ले लें, मान लीजिए एक दो तीन चार पाँच ले लें अगर मान लीजिए। अब इसका square कैसे निकलेगा, जैसे कि यहाँ पे है पाँच नाइन, तो आपको कितने लिखने हैं, चार, एक दो तीन चार, और फिर डैश लगाया चार जीरो, क्योंकि देखिए एक दो तीन चार पाँच है तो जितने नाइन हो गए उसमें से कम कर देंगे, तो यानी कि हमको चार यहाँ लिखने हैं, डैश लगा के चार जीरो लिखना है, फिर डैश लगाना है, नाइन का square एटी वन हो गया, ठीक है। और इसी मेथड से आप मान लीजिए जैसे करते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, मान लीजिए इसका square निकालना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, छः हैं तो पाँच लिखने, चार पाँच, फिर डैश एक दो तीन चार पाँच, क्योंकि पाँच नाइन है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर ये गड़बड़ हुई है क्योंकि देखिए एक दो तीन चार पाँच छः है तो पाँच लिखने पड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, डैश एक दो तीन चार पाँच डैश, और नाइन का square कितना होता है एटी वन, ये इसका आंसर हो गया। मतलब नाइन की सीरीज में इस तरीके से हम स्क्वायर्स निकाल सकते हैं और बहुत ही इजीली ये सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं आपके क्वेश्चन की जिसमें तीन डिजिट का square हो। जैसे मान लीजिए फोर जीरो वन का square आपको निकालना है, ठीक है, तो अब ये कैसे निकालेंगे, देखिए या हम यहाँ पे कोई डिजिट थोड़ी बढ़ा दें, फोर जीरो थ्री का square कर दें तो क्या होगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फोर फोर ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन, ठीक है, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, और क्योंकि हमें दो डिजिट यहाँ लेनी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये आंसर करेक्ट हो गया, ठीक है। अब इसी मेथड से जैसे हमने निकाला एट जीरो फोर का square, तो चार चौक सोलह, आठ और आठ एट चौंसठ, ये हो गया एट का square, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, ये आंसर आ गया, ठीक है। तो तीन डिजिट में जब भी कभी square निकालना हो तो इस मेथड से निकाल सकते हैं, नाइन की सीरीज के कभी निकालना हो तो इस मेथड से निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं कि जैसे कोई भी डिजिट है, मान लीजिए एक तरीका और भी है, जैसे मान लीजिए बाईस का square निकालना है हमको, दोनों सेम डिजिट है, ठीक है, तो पहले हम इक्कीस का square निकाल लें। इक्कीस का square कितना होता है, तो आपको क्या लिखना है, एक का square, इसका square, दो का square कितना हो गया चार, ठीक है। अब इन दोनों को इंटू करना है और इससे इंटू कर देना है, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो फोर फोर वन आ गया, ठीक है। ऐसे ही आप कर सकते हैं क्योंकि इसमें फॉर्मूला ए बी का square भी लगा सकते हैं डायरेक्ट, क्या A square B square two A B, simple. तो ये वाला फॉर्मूला लगा कर भी डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है। अब जैसे बाईस का square निकालना है, तो बाईस का square निकालने के लिए क्या होगा, ये ए मान लीजिए, बी मान लीजिए, तो कितना हो जाएगा ये बी square, ठीक। अब ये कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है, टू ए बी हो गया, दोनों का इंटू किया, यहाँ पे बी square का मतलब चार, दो का square चार, और इसके बाद फिर इसका square यानी कि फिर से चार आ गया, क्लियर। तो इसका मतलब हम ये वाला पैटर्न भी लगा सकते हैं कि ये वाला फॉर्मूला हमने डायरेक्ट लगा दिया, यहाँ पे ए ले लिया, यहाँ बी ले लिया। अब अगर हमें थर्टी थ्री का square निकालना है, ठीक है, तो थर्टी थ्री का square निकालने के लिए कैसे करोगे, बिल्कुल वैसे ही ये फॉर्मूला लगा के कर सकते हैं। देखिए पहले इसका तीन का square नौ, ठीक है, फिर टू ए बी, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह, तीन तिया नौ और एक दस, ये आ गया आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं क्योंकि ये फॉर्मूला हर जगह अप्लाई हो जाएगा आपका किसी भी टू डिजिट के लिए। और जो थ्री डिजिट वाला हमने जो बताया है आपको, ये हंड्रेड मान के भी आप कर सकते थे, जैसे हंड्रेड के आसपास होगा तो हंड्रेड बेस मान के भी कर सकते हैं, और वैसे करना है तो सिंपल भी कर सकते हैं, ठीक है। आप जैसे मान लीजिए क्वेश्चन ये, लेकिन तभी अप्लाई होगा जब जब यहाँ पर क्या हो, जब यहाँ पर जीरो हो। यहाँ पे जैसे मान लीजिए आठ है, यहाँ तीन सौ आठ का square, तो आठ ही आठ चौंसठ हो गया, और तीन तीन नौ हो गया, और आठ तीन चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, यानी कि ये आंसर हो गया, ठीक है। तो तीन डिजिट में जब बीच में जीरो होगा तो हम ये वाला मेथड अप्लाई कर सकते हैं, और हंड्रेड बेस मान के कर सकते हैं, और फिफ्टी बेस मान के कर सकते हैं। और जितने भी टाइप के क्वेश्चन थे वो मैंने इस वीडियो में कराए। बाकी नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस, मल्टीप्लिकेशन, सिंप्लीफिकेशन, वो सारे SHORTCUT TRICKS से नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। मैं वीडियो यहीं ओवर करती हूँ। All the best for exam, for selection. जय हिंद, जय भारत।